धर्मशाला क्रिकेट स्टेडियम में आयोजित होने वाले दो दिवसिये भारत श्विलंका टेटवीन्टी मेंचुं को लिकर HPCA के आधिकारियों ने धर्मशाला क्रिकेट स्टेडियम में बाहरी राज़ों से आने वाले लोगों के प्रवेश पर रुख लगा दी है इससे पहले बाहरी राजों से आने वाले लोग धर्मशाला घूमने के साथ साथ विश्व के सबसे खूबसूरत स्टेडियम में से एक धर्मशाला क्रिकेट स्टेडियम की सुन्दरता को भी निहारते थे लेकिन अब सुरक्षा विवस्था और अन्य तैयारियों के चलते बाहरी राजों से आने वाले लोगों की प्रविश पर रोक लगा दी गई है ताकि मैच के तैयारियों को अंतिम रूप दिया जा सकी धर्मशाला क्रिकेट स्टेडियम में आयूजित होने वाले दोदेफ सियाट एट वन्टी बच्चों को लेकर फारत और श्री लंका की टीम में 25 फरवरी को धर्मशाला में पहुंच जाएंगी बताते चलें कि इन दोनों टीमों की खिलाडियों को बायो बबल सुरक्षा के बीच रखा जाएगा इसको लेकर भी हच पी सी एक ने सारे स्टाफ को क्वारंटीन कर दिया है ताकि खिलाडियों को बायो बबल सुरक्षा के बीच रखा जा सके मेरा नम अनुप कुमार है, मैं रियाने से आया हूँ, यहां स्टेडियम देखने के लिए था, यहां ओफला इंटिक्ट नहीं मिल रही है, इसलिए हमें बड़ी निरास हो रही है, क्योंकि हमें बहुत दूर से आये हैं, जो दूर से इतनी जुनता जादा यह तो फिर भी हमे इसलिए हम निरास होगी आँ से जा रहे हैं, मैं सिर्शा घरणा से हूँ, और मैं इदर इस्टेडियम देखने के लिए था, और मैं बहुत निराशा हो रही है में गेट है स्टेडियम का वो बंद हो चुका है हमें यह लगा कि ओफ लाइन टिक्ट लेके ही जो मैच का लुपत है तो इससार हम बहुत में रख्षा हो रही कि हो यह में होल और जो गेट है वो बंद हो चुका है मेरा नाम राज और मैं कुलू साइंस देखने के लिए जो टिकल लेने आए थे काउंटर नहीं खोला नहीं है शुरू नहीं किया है इतिन दूर से आये हम और यहां पर स्टेडियम भी बंद कर दिया अंदर तो जाने नहीं दे रहे हैं तो स्टेडिम भी देखना तो थोड़ नहीं मिलेगा तो यहीं रूट से जा रहे तो तो स्टेडियम भी देखने आये पर 27 तरी को इंडिया श्री लंगा का मैच होने के जासे यहां पर विजिटर्स को अलाउड नहीं है तो हम लोग को देखना था थोड़ा देखते तो बहुत अच्छा लगता था थोड़ा नि